दोस्तों, एक दुकानदार किसी प्रोडक्ट को तिरानवे रुपए में खरीदता है होलसेल में और उसे बेच देता है नब्बे रुपए में, फिर भी वो कहता है कि मैंने छः रुपए कमा लिए। बहुत ताज्जुब हुआ था मुझे भी जब मैंने ये बात पहली बार सुना था। और आज मैं आपके साथ इस विचार को बांटना चाहता हूँ कि कैसे संभव है ये कर पाना। दरअसल दोस्तों, इस दुनिया में सिर्फ पाँच प्रतिशत लोग ही ऐसा करते हैं। मेरा आपसे रिक्वेस्ट है, आप इस वीडियो को अंत तक देखें और जान लें, समझ लें। हो सकता है आपके लिए शायद ये फ़ायदेमंद हो। इसके लिए हमें तीन बातों को जानना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले कस्टमर अट्रैक्शन, दूसरा कस्टमर के साथ रिलेशनशिप और तीसरा लॉ ऑफ एवरेज का सिद्धांत। जी हाँ दोस्तों, जब दुकानदार तिरानवे रुपये में ख़रीदे गए प्रोडक्ट को नब्बे रुपये में देता है तो इसके पीछे यही तीन कारण रहता है। सबसे पहला कारण होता है कस्टमर अट्रैक्शन, जैसा कि मैंने आपको अभी बताया, नए नए कस्टमर को अट्रैक्ट करने के लिए इस तरह का रेट लगाया जाता है ताकि वो आकर्षित हो दुकान की तरफ, शॉप की तरफ। और दूसरी बात, इस तरह के प्राइस में किसी सामान को बेचकर उसके साथ दो चार बार रिलेशनशिप बनाया जाता है ताकि कस्टमर को आदत हो जाए शॉप में बार बार आने का। और तीसरा लॉ ऑफ एवरेज, और इसी टॉपिक में इस सवाल का जवाब छुपा है। तो मान लीजिए आपने तिरानवे रुपये के प्राइस में कोई प्रोडक्ट 10 पीस खरीद के लाया जिसका एमआरपी सौ रुपये है और आप उसमें से 9 प्रोडक्ट को सौ रुपये के हिसाब से बेचते हैं तो उसका मूल्य होता है नौ सौ रुपये। जब आप किसी प्रोडक्ट को तिरानवे रुपये के रेट से ख़रीदते हैं तो उसका कास्ट होता है नौ सौ तीस रुपये और फिर एक प्रोडक्ट को आप किसी ग्राहक को बेचते हैं नब्बे रुपये में तो वो होता है नब्बे रुपये। तो इस तरह से नौ सौ रुपये के साथ में नब्बे रुपये के अगर हम जोड़ दें तो नौ सौ नब्बे रुपये होता है और आपका जो परचेजिंग का कास्ट होता है वो होता है नौ सौ तीस रुपये का। तो जब हम नौ सौ नब्बे रुपये में नौ सौ तीस रुपये को अर्थात बिक्री मूल्य में खरीदी मूल्य को जब हम घटा देते हैं तो हमारे पास बचता है साठ रुपये। और इस साठ रुपये को लॉ ऑफ एवरेज के हिसाब से साठ को अगर हम डिवाइड कर दें दस से तो बचता है छः रुपये। वो छः रुपये प्रति प्रोडक्ट के हिसाब से इनकम बनता है।
अगर आप ये सोचते हैं कि नौ प्रोडक्ट मैंने बेच दिए सौ रुपये में और दसवां प्रोडक्ट भी मुझे सौ रुपये बेचना ही है, तो ये अलग बात है। लेकिन मैं जानता हूँ इस सिद्धांत का उपयोग इस दुनिया में जितने भी हाईएस्ट कंपनियां हैं, बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं, बड़े-बड़े बिजनेस के मालिक हैं, इसी सिद्धांत के ऊपर अपना बिजनेस करते हैं और वो एक छोटे बिजनेस से स्टार्टअप करके अपने व्यवसाय को बहुत ऊपर तक ले जाते हैं, पहले राज्य में, फिर देश स्तर में, फिर विश्व स्तर में। इसका एक उदाहरण मैं आपको दे रहा हूँ। जब कोई कंपनी किसी प्रोडक्ट को चलाने में सफल नहीं हो पाता है तो कंपनी क्या करती है, जैसे हम किसी शॉप को ही ले लें, दस रुपये वाले चार पीस शॉप के साथ में एक दस रुपये का टूथपेस्ट फ्री, अर्थात जब कोई व्यक्ति चालीस रुपये वाला सोप का सेट खरीदता है तो उसे दस रुपये का टूथपेस्ट फ्री मिलता है, यानी चालीस रुपये में पचास रुपये का वस्तु वो खरीद लेता है। तो इसका ये मतलब नहीं होता कंपनी वहाँ पे नुकसान में है। इसका मतलब ये होता है कि कंपनी पूरे भारत देश के हिसाब से अपने आमदनी को कैलकुलेट करता है। अगर मान लीजिए उसका आमदनी पूरे भारत में दस परसेंट है तो वो उस एक राज्य में मान लीजिए उसका दो परसेंट वहाँ पर लॉस हो रहा है, तो उस दस परसेंट के टोटल प्रॉफिट में दो परसेंट के लॉस को माइनस कर देता है, तो उसके पास बचता है आठ परसेंट। इससे कंपनी यही समझता है कि उसने पूरे मार्केट से आठ प्रतिशत का आमदनी किया। तो यही लॉ ऑफ एवरेज का सिद्धांत है दोस्तों, जिस पर चलकर बड़ी-बड़ी कंपनियां आज और बड़ी और बड़ी होते जा रही हैं। मैं आशा करता हूं आपको मेरा ये बात समझ आ गया होगा। अगली बार जब आपके साथ ऐसा हो कि आपके पास कोई नया कस्टमर आया हो या आपका बहुत ही अच्छा रेगुलर कस्टमर है जो कभी किसी प्रोडक्ट को आपसे एमआरपी रेट से हटकर आपके खरीदारी रेट में मांगता है, तो मेरा ये सजेशन है उसे वो प्रोडक्ट उस रेट में दे दीजिए ताकि आपका रिलेशन बना रहे। और जब रिलेशन बना रहेगा तो उससे कई गुना ज़्यादा आप प्रतिवर्ष उससे कमा लेंगे। सौ बात की एक बात दोस्तों, अगर आपकी आमदनी किसी वजह से एक प्रोडक्ट में छूटता है तो छूट जाने दीजिए, लेकिन कस्टमर कभी मत छूटे, ये बात याद रखिएगा। और दोस्तों अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक कीजिएगा, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करें ताकि हो सकता है वो भी आपको ऐसा वीडियो शेयर कर दे जो आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद हो। थैंक यू दोस्तों, गुड नाइट। फिर मिलेंगे एक नए और शानदार वीडियो के साथ। जय हिंद।